दोस्तों, नमस्कार आपका स्वागत है इस खास और दिल्चस्प वीडियो में, जहां हम आपको सिनेमा की दुनिया के अंसुने और रोमांचक किस्सों से रूबरू कराएंगे, जो ना केवल आपको मनोरंजन देंगे बल्कि आपकी प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी मे भी बेहद मदददार साबित होंगे। अगर आप फिल्मों के शौकीन हैं और करंट अफेर्स पर अपनी पकर मजबूत रखना चाहते हैं, तो यह वीडियो खासतोर पर आपके लिए हैं। तो चलिए, बिना वक्त गवाई, इस रोमांचक सफर की शुरूआत करते हैं और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्या आप जानते हैं, आज भले ही शाहरुख खान, सल्मान खान और आमिर खान को बॉलिवुद के, खान सूपरस्टास के रूप में जाना जाता है, लेकिन इन से पहले एक और खान थे, जिन्होंने अपने अंदाज और पफेक्शन स थे। फिरोज खान ने अपनी स्टाइलिश शक्सियत और दमदार अभिने से बॉलिवुद में एक अलग पहचान बनाए। उनकी हर फिल्म ने न केवल बॉक्स आफिस पर धूम मचाए, बलकि उनके निर्देशन की प्रतिभा ने भी दर्शकों को खूब प्रभावित किय कुर्बानी जैसी सुपहित फिल्म के जरिये उन्होंने साबित किया कि वो बॉलिवुद के असली खान हैं, जिनकी कला और जुनूम की मिसाल दी जाती है। उनने हाल ही में एक इंटर्व्यू में खुलासा किया कि उनके पिता का यह साहसित फैसला उनके जुनूम और समर्पन का प्रतिक था। यह जानकर आपको हैरानी होगी कि कुर्बानी में विनोट खन्ना का जो रोल था, वो पहले अमिताब बच्चन को ओफर किया गया था, लेकिन उन्होंने इसे ठुकरा दिया। इसके बाद यह भूमिका विनोट खन्ना को मिली और यह फिल्म उनके करिया के लिए मील का पत्थर साबित हुई। कुर्बानी की जबरदस्ट सफलता का अंदाजा इसी बाद से लगाया जा सकता है कि मुंबई में यह फिल्म तीन महीने तक हावसफो चले थी। फिल्म की कमाये इतनी ज़्यादा थी कि नोट गिनने के लिए एक टीम लगानी पही। एक दशमलव पांच पांच करोड में बनी इस फिल्म ने भारतिय बॉक्स ओफिस पर 6 करोड और वर्लवाइब 12 करोड से ज़्यादा की कमाये की थी। आशा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ऐसी ही दिल्चस्प और ज्यानवर्धक जानकारियां पसंद आती हैं, तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमाये की थी।